हेलो बेटा, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? चलिए, लॉकडाउन में हम लोग स्टडी कर रहे हैं, आप भी स्टडी करते रहिए। कल हम लोगों ने बात की थी वैलिडिटी की, वैलिडिटी वैधता। तो अभी इससे पहले हम लोग इंटरनल क्राइटेरिया बेस्ड वैलिडिटी की बात की, फिर एक्सटर्नल क्राइटेरिया बेस्ड वैलिडिटी की बात की। अब हम लोग इंटरनल एक्सटर्नल के अलावा जो साइकोलॉजिस्ट ने, अदर साइकोलॉजिस्ट ने जो वैलिडिटी बताई है उसके बारे में बात करेंगे, डिफरेंसेस जानेंगे। साथ ही मैंने कल बात की थी आपकी वैधता गुणांक की, वो दिमाग में आप लोगों के बना ज़रूर होगा कि कल पूछा गया, मैम बोली थी, कुछ बोली नहीं है उसके बारे में आज। तो आज मैं उसके बारे में भी बताऊंगी आपकी वैधता गुणांक क्या होता है और ये कैसे निकाला जाता है। साथ ही सबसे मूल चीज़ बात करेंगे हम लोग factor analysis की। factor analysis, तो factor analysis जो मेथड है आपकी वैधता ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि मानी गई है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि ये आपकी कहें तो ये सांख्यिकी विधि से रिलेटेड है। तो यहाँ factor analysis की भी हम लोग बात ज़रूर करेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं आप अपने एक्सटर्नल वैलिडिटी की तरफ। एक्सटर्नल वैलिडिटी कल मैंने आप लोगों को कंप्लीट किया इससे पहले पिछले वाले वीडियो में। वहाँ पर एक चीज़ हमारी छूटी हुई है जिसमें मैंने आपको आ, आपकी प्रेडिक्टिव वैलिडिटी को बारे, बारे में भी मैंने बात की और कंसर्टेन जो वैलिडिटी थी उसके बारे में भी बात की। इन दोनों का डिफरेंसेस मैंने आपको नहीं शो किया, क्योंकि कभी-कभी अभी मैं सर्च कर रही हूँ तो ऐसे क्वेश्चंस कई बार ऐसे पूछे गए हैं। तो इसके बारे में आप लोग जान लीजिए कि इसमें क्या डिफरेंसेस हैं, जबकि दोनों आपकी एक्सटर्नल वैलिडिटी के अंतर्गत ही आता है। बाह्य वैधता के आधार पे जो कसौटियाँ बनाई गई हैं उन्हीं के आधार पे इन दोनों का एक्सप्रेशन किया गया है और क्लासिफाइड भी किया गया है। तो इन दोनों एक्सटर्नल हैं बट इनके बीच में कुछ डिफरेंसेस हैं, उस डिफरेंसेस को आप लोग जान लीजिए और बहुत इजी गोइंग डिफरेंसेस है, बहुत आसानी से आप लोगों को तैयार भी हो जाएगा ये। तो बात करते हैं हम लोग प्रेडिक्टिव या पूर्वकथित और समवर्ती वैधता में डिफरेंसेस की, ठीक है। तो <clears throat> आपकी जो समवर्ती वैधता है और जो आपकी पूर्वकथित वैधता है, कहने का अर्थ है कि प्रेडिक्टिव वैलिडिटी जो है और कंसंट्रेट जो वैलिडिटी है, इन दोनों के बीच में दो आधार पे डिफरेंसेस शो किए जाते हैं। पहला इसका आधार होता है जो आपकी प्रेडिक्टिव वैलिडिटी है, ठीक, जो आपकी प्रेडिक्टिव वैलिडिटी है इसके आधार पर हम भविष्य के बारे में बात करते हैं। यानी जब भी हमको भविष्यवाणी करनी होती है किसी व्यक्ति के बारे में, तो भविष्यवाणी करने के लिए हम जब भी यूज़ करते हैं किसी स्पेसिफिक वैलिडिटी को, तो वो वैलिडिटी होती है आपकी प्रेडिक्टिव वैलिडिटी या पूर्वकथित वैधता। मैंने इसके बारे में कल ही आपको बताया था कि जब भी हम पूर्वकथित वैधता की बात करते हैं, पूर्वकथित कह देंगे हम पूर्व में ही। तो यहाँ पूर्व कथित में जो व्यक्ति होता है उस पर कोई टेस्ट अगर एडमिनिस्ट्रेट किया जा रहा है तो टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के बाद जो स्कोरिंग की जाती है, ठीक, स्कोरिंग करके ये ज्ञात कर लिया जाता है कि ये पर्सन आज जो परफॉर्म ये किया है, कल इसकी एबिलिटी और कल जो इसकी आ, आपकी इंटरेस्ट है वो किस एरिया में स्पेसिफिक जाएगा और वहाँ पर उसका कैसा परफॉर्मेंस रहेगा। तो आज जो टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट की जा रहे हैं, जो स्कोरिंग स्कोरिंग की जा रही है, उसके आधार पर हम भविष्य के बारे में बता पाते हैं कि पर्सन ऐसा बिहेव करेगा। तो व्यक्ति के जो व्यवहार हैं, ठीक है, भविष्य में व्यक्ति का व्यवहार जो है वो कैसा होगा, आज जो व्यवहार वो कर रहा है, इसके आधार पे जो एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है टेस्ट, उसकी स्कोरिंग करके आपकी प्रेडिक्टिव वैलिडिटी जो है वो निकाली जा सकती है। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि भविष्य में जो पर्सन है, जिस जो हमारा सब्जेक्ट है, उसका परफॉर्मेंस कैसा होगा, इसका अगर हमको मेजरमेंट करना होता है, यानी कल उसका परफॉर्मेंस कैसा होगा, किस प्रकार का होगा, वो कितनी इंटरेस्ट से किसी टेस्ट में इन्वॉल्व होगा, कैसा बिहेव करेगा वो, ये सब मेजरमेंट हमको करना है। यानी भविष्य में जो आपका परफॉर्मेंस है उसका मेजरमेंट करने के लिए प्रिडिक्टिव वैलिडिटी जो होती है वो काफ़ी अच्छी मानी गई है। लेकिन अगर हम समवर्ती वैधता या कॉन्स्टेंट वैलिडिटी की अगर बात करें तो समवर्ती वैधता जो है ये व्यक्ति के वर्तमान व्यवहार से संबंधित होती है। अब यहाँ थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, आपकी जो पूर्वकथित वैधता है वो भविष्य से संबंधित है, वो फ्यूचर को देख रही है। लेकिन जो आपकी एकीभूत वैधता है या समवर्ती वैधता है ये वर्तमान से संबंधित है। वर्तमान में व्यक्ति का व्यवहार कैसा है, वो क्या कर रहा है, वर्तमान में उसका परफॉर्मेंस कैसा है, यानी प्रेजेंट को देख रहा है। यहाँ पे वो फ्यूचर को देख रहा है, ये प्रेजेंट को देख रहा है। डिफरेंसेस यहीं पे आपके शो होने लगे अब। तो यहाँ जो प्रेजेंट में पर्सन अपना परफॉर्म कर रहा है या वर्तमान में जो उसके व्यवहार से संबंधित जो क्रियाएं हो रही हैं, जो उसका निष्पादन है, अगर इसका मेजरमेंट करना होता है तब हम वहाँ पे समवर्ती वैधता की बात करते हैं और वहाँ पर निकालना भी होता है तो हम समवर्ती वैधता निकालते हैं। दूसरी अगर हम बात करें इसके डिफरेंसेस की, तो दूसरा डिफरेंसेस इसका ये है कि जो आपकी पूर्वकथित वैधता है वो मैक्सिमम आपके जो एप्टीट्यूड टेस्ट होते हैं, जो इंटरेस्ट टेस्ट होते हैं, उसके लिए महत्वपूर्ण होती है। जो पूर्वकथित वैधता है ये मैक्सिमम एप्टीट्यूड टेस्ट और इंटरेस्ट टेस्ट के लिए महत्वपूर्ण है। कहने का अर्थ है कि जब भी हमको किसी व्यक्ति की एबिलिटी में स्पेसिफिक अगर अभिक्षमता परीक्षण, एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करनी हो या किसी व्यक्ति के रुचि का परीक्षण करना हो, तो रुचि परीक्षणों के लिए और अभिक्षमता परीक्षणों के लिए हमारी जो पूर्व कथित वैधता है ये महत्वपूर्ण होती है। यानी किसी व्यक्ति की अभिक्षमता और उसकी रुचि के आधार पे हम व्यक्ति के बारे में, हम सब्जेक्ट के बारे में भविष्यवाणी कर सकते हैं।
जबकि जो आपकी समवर्ती वैधता है <clears throat> ये अधिकतर आपकी अचीवमेंट जो टेस्ट किए जाते हैं उसके लिए महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अचीवमेंट क्या वो अचीव करना चाह रहा है, सब्जेक्ट हमारा क्या अचीव करना चाह रहा है उपलब्धि परीक्षण के लिए। तो उपलब्धि परीक्षण जब भी हम एडमिनिस्ट्रेट करेंगे तो एडमिनिस्ट्रेशन के बाद जब स्कोरिंग की जाती है तो स्कोरिंग करने के बाद हम पर्सन के वर्तमान व्यवहार का मेजरमेंट कर रहे हैं, क्योंकि इस समय उसने क्या किया, तो इस समय जो उसने किया है उस समय इसका जैसा परफॉर्मेंस है, ये जो प्रेजेंट कंडीशन में उसने जो परफॉर्म किया है, इसका जब हमको मेजरमेंट करना होता है तो यहाँ अचीवमेंट टेस्ट मैक्सिमम ऐसे किए जाते हैं जहाँ पे ये पता लगाना आवश्यक हो जाता है कि पर्सन क्या अचीव करना चाह रहा है। तो उसके अचीवमेंट टेस्ट में स्पेसिफिक जो वैलिडिटी यूज़ की जाती है तो समवर्ती वैधता की जाँच ज़रूर की जाती है। ठीक है, अब हम अदर जो साइकोलॉजिस्ट हैं जैसे कि आपकी कैम्पबेल और फिस्के की बात करें तो कैम्पबेल फिक्स जो फिस्के हैं फिफ्टीन फिफ्टी फाइव नाइन की बात करूँ मैं, फिफ्टीन फिफ्टी नाइन कैम्पबेल और फिस्के, इन्होंने जो वैलिडिटीज़ की आपके टाइप्स बताए थे उसके बारे में भी आप लोग जान लीजिए। तो यहाँ कैम्पबेल और फिस्के फिफ्टीन फिफ्टी नाइन ने दो तरह की जो वैधता है उसकी बात की थी। आपके एक्सटर्नल वैलिडिटी और इंटरनल वैलिडिटी के अतिरिक्त इन्होंने दो तरह की वैधता की बात की थी। कहने का अर्थ है कि जो कैम्पबेल फिस्के हैं उन्होंने जो क्लासिफाइड किया था उन्होंने दो तरह की वैधता को बताया था। ठीक है, उनका था जो वैधता जो उन्होंने दो पार्ट में डिवाइड किया था उसमें था आपका कन्वर्जेंट वैलिडेशन और डिस्क्रिमिनेंट वैलिडेशन, अभिसारी वैधता और विविक्तकर वैधता। ऐसी बात नहीं है कि ये कोई नई वैधता है, इसका नाम भी आप लोगों ने सुना ही होगा, अभिसारी वैधता और विविक्तकर वैधता। तो यहाँ जो कन्वर्जेंट वैलिडेशन है और जो डिस्क्रिमिनेंट वैलिडेशन है, इन दोनों की बात यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि ये आपके कंपटीशन से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं कि ये क्लासिफाइड किसके द्वारा किया गया था या इस वैधता के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं। ठीक है, तो यहाँ दोनों तरीके से क्वेश्चन आपके हो सकते हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान से सुनने की ज़रूरत है। तो जो आपकी ये कन्वर्जेंट वैलिडिटी है उसके लिए ये आवश्यक होता है, जो कन्वर्जेंट वैलिडिटी है इसके लिए या कहें तो रचनात्मक जो वैलिडिटी है इसके लिए आवश्यक है कि परीक्षण उन सभी अन्य चरों के साथ सहसंबंध दिखाए जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से दिखलाना चाहिए। यहाँ थोड़ा सा आप लोग कंसंट्रेट हो जाइएगा। यहाँ कंसंट्रेट जो आपकी वैलिडिटी है अभी मैंने इसी की बात की थी कन्वर्जेंट वैलिडेशन की, तो ये इसके लिए आवश्यक है परीक्षण उन सभी जो आपने टेस्ट है एडमिनिस्ट्रेट कर रखा है, ये उन सभी चरों के साथ जो भी वहाँ पर वेरिएबल्स अवेलेबल हैं। तो यहाँ मैं एक ये कहना चाहूँगी कि जब भी हम लोग वेरिएबल्स मेजर करते हैं तो वेरिएबल्स में मैंने आपको ये बताया था कि हमारे कुछ तो ऐसे वेरिएबल्स होंगे जो इंडिपेंडेंट होंगे, कुछ डिपेंडेंट वेरिएबल्स होंगे, बट कुछ एक्सट्रेनियस वेरिएबल्स होते हैं। एक्सट्रेनियस वेरिएबल्स को हम कभी भी स्टडी नहीं करना चाहते और हमें नहीं, कोई रिसर्चर्स नहीं करना चाहता, क्योंकि वो उसको कंट्रोल करके रखता है, इसलिए तो इसको कंट्रोल वेरिएबल्स भी कहा जाता है। तो जो कंट्रोल वेरिएबल्स हैं उसका इफेक्ट हमारे इंडिपेंडेंट या डिपेंडेंट वेरिएबल्स पे न पड़े, इसके लिए वो उसको कंट्रोल कर रखे रख, रखता है। यही आपका एक्सट्रेनियस वेरिएबल्स भी उसी को कहा जाता है। तो वहाँ यहाँ जो वैलिडिटी निकाली जा रही है वो एक्सट्रेनियस वेरिएबल्स को छोड़ करके बात की जा रही है। यहाँ आपको ये ध्यान देना होगा, जो एक्सटर्नल वेरिएबल है, जो कंट्रोल वेरिएबल्स है, उसको छोड़ करके बात किया जा रहा है। कहने का अर्थ है कि हम उसकी स्टडी नहीं कर रहे हैं, उसको कंट्रोल करके रख रहे हैं, तो हम उसकी बात नहीं करेंगे, हम उसको कंट्रोल करके ही रखेंगे। क्लियर है? तो यहाँ आपके जो कंस्ट्रेट जो कंस्ट्रेट वैलिडिटी है, कन्वर्जेंट वैलिडिटी है, इसके लिए ज़रूरी है कि जो टेस्ट है उस टेस्ट के उन सभी जो चर हैं उसके साथ वो सहसंबंध दिखलाए, जो भी वेरिएबल्स हैं उसके बीच में कोरिलेशन ज़रूर दिखाया जाए जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से दिखाया दिखलाया जा रहा है। तो यहाँ जब भी होगी तो थ्योरेटिकल होगी, हम कोई भी फैक्ट लेंगे, फैक्ट के आधार पर ही तो हम कोई सिद्धांत का विस्तार करेंगे। तो यहाँ सैद्धांतिक रूप से जिसके साथ उसका कोरिलेशन होना चाहिए वो उसके साथ ज़रूर दिखाए, साथ ही वो उन सभी चरों के साथ संबंध न दिखाए जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से दिखलाना चाहिए। अब यहाँ थोड़ा सा आपको कन्वर्ट कर दिया गया है। यहाँ कहने का अर्थ है कि सहसंबंध वो किसके साथ दिखाए, परीक्षण के सभी चरों के साथ जिसके साथ सैद्धांतिक रूप से उसे दिखलाना चाहिए, लेकिन उन सभी चरों के साथ सहसंबंध न दिखाए जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से नहीं दिखलाना चाहिए। यानी कहने का अर्थ है कि जहाँ सिद्धांत की पूर्ति हो रही है, जहाँ सिद्धांत आपका पूर्ण हो रहा है, जिसके साथ आपका परीक्षण सैद्धांतिक रूप से कहें तो सम्मिलित है, सैद्धांतिक रूप से एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, उसके बीच में वो कोरिलेशन जरूर दिखाए, लेकिन वो उनके बीच में कोरिलेशन ना दिखाए जिसके साथ वो सैद्धांतिक रूप से जुड़ा हुआ नहीं है। ठीक, यहाँ पर बस यही आपको ध्यान देना है कि जब भी वो कोरिलेशन दिखाए तो वहीं पर दिखाए जहाँ पर सैद्धांतिक रूप से उसे दिखलाना चाहिए, जहाँ सैद्धांतिक रूप से उसका महत्व है, लेकिन वो वहाँ पर ना दिखलाए अपना कोरिलेशन, वहाँ पर सहसंबंध शो न होने पाए जहाँ पर हम उस टेस्ट के साथ सैद्धांतिक रूप से जुड़े हुए नहीं हैं, क्योंकि ऐसी स्थिति होगी तो वहाँ पर आपकी जो वैलिडिटी है वो डल होगी, कम होने लगेगी। ठीक है, तो पहले तरह की जो आपकी वैधता है, पहले तरह की कहने का मतलब है कन्वर्जेंट जो वैलिडिटी है, जो कन्वर्जेंट वैलिडिटी है आपकी अभिसारी वैधता है, तो वहाँ पर जहाँ पर वो सैद्धांतिक रूप से दिखला रहा है वहाँ पर कन्वर्जेंट वैलिडिटी होगी। और दूसरी तरफ हम जो डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी की बात कर रहे हैं, जहाँ पर सैद्धांतिक रूप से नहीं दिखलाना चाहिए, वहाँ पर आपको कौन सी वैलिडिटी होगी? आपकी डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी होगी। ठीक है, यहाँ फिर से आप लोग ध्यान दीजिएगा। कहने का अर्थ है कि जब भी जब भी हम कोई परीक्षण कर रहे हैं तो परीक्षण उन सभी अन्य चरों के साथ सहसंबंध दिखाए जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से दिखलाना चाहिए। तो जब भी परीक्षण अन्य चरों के साथ सहसंबंध दिखला रहा है जिसके साथ उसे सैद्धांतिक रूप से दिखलाना चाहिए, यानी सैद्धांतिक रूप से जहाँ पर वो जुड़ा हुआ है वहाँ पर अगर वो सहसंबंध दिखला रहा है, तो ऐसी स्थिति में जो आपकी वैधता होती है वो कन्वर्जेंट वैलिडिटी होती है, अभिसारी वैधता होती है। लेकिन जब पहले आपकी बात कर रहे हैं वो चर जिसके साथ सहसंबंध नहीं दिखलाना चाहिए, कहने का अर्थ है कि जहाँ सैद्धांतिक रूप से टेस्ट हमारा जुड़ा हुआ नहीं है, वहाँ पर अगर सैद्धांतिक रूप से जुड़ा हुआ नहीं है और वहाँ पर सहसंबंध नहीं दिखला रहा है, तो ये स्थिति आपकी डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी की होगी। ठीक है, तो ऐसी जो आपकी वैधता होती है उसको डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी कहा जाता है। और इन दोनों वैलिडिटी की बात करें तो शोधकर्ताओं द्वारा विशेष रूप से जो आपकी जो एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन उपयोग की जाती है, जब भी कोई रिसर्च करेगा तो वो एक्सपेरिमेंटल कोई डिज़ाइन, रिसर्च डिज़ाइन जिसकी बात हम कर रहे हैं, तो रिसर्च डिज़ाइन का अगर वो यूज़ कर रहा है तो वहाँ पर वो कन्वर्जेंट वैलिडिटी और आपके डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी की जो प्रोसेस है उसका वो सत्यापन ज़रूर करता है, यानी उसको प्रूफ ज़रूर करता है। इस तरह की जो आपकी वैलिडिटी होती है, जी कहने का अर्थ है कि जो आपकी कन्वर्जेंट वैलिडिटी होती है और जो डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी होती है, इनकी इनसे रिलेटेड जो आपकी डिज़ाइन यानी जो रिसर्च डिज़ाइन रिसर्चर यूज़ कर रहा है, उस रिसर्च डिज़ाइन में आपकी ये दोनों जो है उसका सत्यापन करता है, दोनों प्रविधियों का सत्यापन करता है। साथ ही इसी डिज़ाइन को बहुशील गुण बहुविधि मैट्रिक्स भी कहा जाता है, यानी multi traits multi method matrix. किस डिज़ाइन को? जहाँ पर इन दोनों इन दोनों यानी कन्वर्जेंट वैलिडिटी और डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी जहाँ पर रिसर्चर्स दोनों को यूज कर रहा है और दोनों को यूज करने के बाद उससे रिलेटेड जो रिसर्च डिज़ाइन वो बना रहे हैं अपने रिसर्च के लिए, ऐसी रिसर्च डिज़ाइन को कहा गया है multi trait multi method matrix. Clear है? तो यहाँ बस आप यह ध्यान रखेंगे कि जहाँ पर कन्वर्जेंट वैलिडिटी और साथ में डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी दोनों को एक साथ रिसर्च ये जो सत्यापित करता है, तो यहाँ पर इस डिजाइन को कहा जाता है multi trait multi method matrix. Clear है?
अब हम बात करेंगे इकोलॉजिकल वैलिडिटी की। थोड़ा सुन के अजीब लगा होगा, इकोलॉजिकल वैलिडिटी ऐसा कहाँ है? नहीं बेटा, तो है यहाँ पे, साइकोलॉजी में एवरीथिंग पॉसिबल। <laughs> तो चलते हैं हम लोग पारिस्थितिकी वैधता, इट मीन्स कि इकोलॉजिकल वैलिडिटी की तरफ। यहाँ जो इकोलॉजिकल आपकी वैलिडिटी है, वास्तव में ये एक ऐसा पद है जिसका प्रतिपादन मौलिक रूप से इगोन वर्सविक द्वारा किया गया था। इगोन वर्सविक, ऐसी बात नहीं है कि इनका नाम नहीं सुना होगा आप लोगों ने, इन्होंने ही इसको डेवलप किया था, इकोलॉजिकल वैलिडिटी यानी पारिस्थितिक वैधता। तो आ, ये जो आपका पारिस्थितिक वैधता है, इकोलॉजिकल जो वैलिडिटी है, इसका मौलिक रूप से जो प्रतिपादन किया गया था वर्सविक द्वारा किया गया था, और ये उस सीमा या मात्रा के लिए किया वर्सविक ने इस वैलिडिटी को मेजर करने के लिए उस सीमा या मात्रा के लिए किया था जिसमें दूरस्थ जो उद्दीपक होते हैं आपके, जो डिस्टल स्टिमुलस होते हैं और जो जो प्रॉक्सिमल स्टिमुलस होते हैं, साथ साथ जब परिवर्तित होते हैं तो उनका प्रत्यक्षण करने के लिए विशेष रूप से आपकी अगर हम बात करें तो गिब्सन है, जिन्होंने जे जे गिब्सन की मैं बात कर रही हूँ, गिब्सन का जो प्रत्यक्ष प्रत्यक्षण सिद्धांत है इस पद के लिए काफ़ी कहें तो उपयोगी सिद्ध हुआ और, और अर्थपूर्ण हुआ। तो यहाँ पे जब भी मेजर करना होता है तो मनोवैज्ञानिकों ने परीक्षण में जो आपके प्रयोग होते हैं उसमें इस पद से जो अर्थ प्रयोगात्मक पारिस्थितिकी में प्राप्त हुए या जो तथ्य मिले उनको कहाँ से तक जो वास्तविक वातावरण पर लागू किया जा सकता है, ये इससे होता है। कहने का अर्थ है कि जो आपकी पारिस्थितिकी वैधता है इसका प्रतिपादन आपका मौलिक रूप से तो किया था इगोन जो वर्सनिक है उनके द्वारा, ये उस सीमा या मात्रा के लिए किया गया जिसमें कि आपके जो दूरस्थ स्टिमुलस हैं, डिस्टल जो स्टिमुलस हैं और जो प्रॉक्सिमल स्टिमुलस हैं, जब साथ साथ परिवर्तित होते हैं तो उनके प्रत्यक्षण के लिए जो आपका गिब्सन का जो प्रत्यक्षण सिद्धांत था उसी के अर्थ में किया गया। यानी गिब्सन का जो आपका प्रत्यक्षीकरण का सिद्धांत है उस सिद्धांत के आधार पर ही आपके इस इस यानी जो इकोलॉजिकल वैलिडिटी है इसको इस उस सिद्धांत के आधार पर ही इस पद का आपके प्रयोग किया गया था। ठीक है, यहाँ मनोवैज्ञानिक जो आपके प्रयोग हो रहे हैं या परीक्षण हो रहे हैं इसमें इस पद के अर्थ की जो प्रयोगात्मक आपकी परिस्थिति है उसमें जो तथ्य प्राप्त होते हैं वो कहाँ तक वास्तविक वातावरण पर लागू कर सकते हैं हम, उससे है। कहने का अर्थ है कि जब भी हम कोई टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट करेंगे जो साइकोलॉजिकल टेस्ट हैं, तो एडमिनिस्ट्रेशन में जो ये पद है आपका परीक्षण का जो पद है, ये इसका अर्थ जो है प्रयोगात्मक परिस्थिति से जो हमको तथ्य प्राप्त हो रहे हैं, यानी जो मैंने टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया है, जो हमारा एक्सपेरिमेंट है, एक्सपेरिमेंट से जो एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट का जो इन्वायरमेंट है, जो एक्सपेरिमेंटल इन्वायरमेंट है, मैं उसकी बात कर रही हूँ। तो एक्सपेरिमेंटल जो इन्वायरमेंट है, वहाँ से जो हमको फैक्ट मिल रहे हैं वो कहाँ तक वास्तविक जो वातावरण है, जो रियल इन्वायरमेंट है, क्योंकि आपको ये पता होगा कि कुछ रियल इन्वायरमेंट होंगे तो कुछ आपके एक्सपेरिमेंटल इन्वायरमेंट होंगे, और एक्सपेरिमेंटल इन्वायरमेंट में और रियल इन्वायरमेंट जो है आपका, इन दोनों के बीच डिफरेंसेस होते हैं। प्रायोगिक परिस्थिति में व्यक्ति का व्यवहार कुछ और होता है, और जब हम प्रायोगिक परिस्थिति से व्यक्ति को हटा देते हैं, जब वो वास्तविक वातावरण में जाता है तो उसका व्यवहार कुछ और होता है। ये तो आप लोगों ने जाना ही होगा, फील भी किया होगा। तो यहाँ जो प्रयोगात्मक परिस्थिति में व्यक्ति का व्यवहार है, उसको मेजर करने के बाद जो स्कोरिंग की गई, जो आंकड़े प्राप्त हुए, ठीक है, कहाँ तक वो वास्तविक वातावरण पर लागू होता है। जब इसको मेजर हमको करना होता है तो वहाँ पर हम बात करते हैं इकोलॉजिकल वैलिडिटी की। अब क्लियर हो गया होगा आपको, क्योंकि जब भी हम किसी भी पर्सन को यहाँ रिसर्च जो मेथड्स यूज़ किए जा रहे हैं, जो साइकोलॉजी में स्पेसिफिक, क्योंकि हम बिहेवियर मेजर कर रहे हैं, किसी भी पर्सन का हमको बिहेवियर मेजर करना है, तो बिहेवियर मेजरमेंट में हम कभी भी जो एक्सपेरिमेंटल आपकी इन्वायरमेंट है, एक्सपेरिमेंटल इन्वायरमेंट में पर्सन का बिहेवियर कैसा है और उससे जो हम डाटा कलेक्शन कर रहे हैं, जो एनालिसिस डाटा कलेक्शन के दौरान मिल रही है, जो स्कोरिंग मिल रही है हमको, उसका हम किसी वास्तविक परिस्थिति में व्यक्ति के व्यवहार पर अगर हम प्रक्षेपित करके ये देखना देखने की कोशिश करें कि क्या वैसा ही व्यवहार व्यक्ति का वास्तविक वातावरण में भी होता है, तो इस कंडीशन में जो वैलिडिटी हमको निकालनी होगी वो हमारी इकोलॉजिकल वैलिडिटी होगी। कहने का अर्थ है कि वो पारिस्थितिक वैधता होगी। ठीक है, अब हम बात करेंगे वैधता गुणांक या क्रॉस वैधकरण। कहने का अर्थ है validity coefficient and cross validation. हम लोग इसकी बात करेंगे क्योंकि कल इसके बारे में हम लोग बात थोड़ा सा ही कर पाए, एक्सप्लेनेशन नहीं हो पाया था कि वास्तव में वैधता गुणांक होता क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि जो परीक्षण वैधता होती है, अभी कोई भी किसी भी टेस्ट की जो वैलिडिटी होती है वो अधिकतर किसी भी जो वैलिडिटी गुणांक है उसी के रूप में हम उसको प्रेजेंट करते हैं। जब भी हम किसी टेस्ट की वैलिडिटी मेजर करते हैं या वैलिडिटी निकालते हैं तो वैलिडिटी जो है हम वैलिडिटी कोएफिशिएंट के रूप में ही प्रेजेंट करते हैं। कहने का अर्थ है कि परीक्षण की जो वैधता होती है उस वैधता को जब हमको प्रेजेंट करना होता है तो हम हमेशा उसे वैधता गुणांक के रूप में ही प्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो परीक्षण की जो वैधता है आपका वैधता गुणांक जो है परीक्षण प्राप्तांकों और उसे किसी विशेष जो कसौटी है उसके आधार पर जो हमको मिले होते हैं, हमारे जो कहें तो आंकड़े जो मिले होते हैं, उसके बीच में, यानी जो परीक्षण का प्राप्तांक है और किसी कसौटी के आधार पर जो हमको प्राप्त डाटा मिले हैं, जो डाटा कलेक्शन किए गए हैं, उसके बीच में एक रेखीय सहसंबंध की मात्रा को इंडिकेट करता है। यहाँ थोड़ा सा और फिर से ध्यान दीजिएगा, मैं रिवीजन कर रही हूँ वापस। जो वैधता गुणांक है वो परीक्षण प्राप्तांकों और किसी कसौटी के आधार पे जो आपका परीक्षण प्राप्तांक है वो, यानी आपने टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया वैलिडिटी मेजर करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के बाद जो आपने स्कोरिंग की, ठीक है, तो स्कोरिंग कर लिया और वो स्कोर और किसी स्पेसिफिक क्राइटेरिया के जो बेस के पे आपने आंकड़े इकट्ठा किए हैं या डाटा कलेक्शन कर रखा है, तो जो स्कोरिंग की है और जो स्पेसिफिक किसी क्राइटेरिया बेस्ड आपने डाटा कलेक्शन किया है, उन दोनों के बीच रेखीय सहसंबंध की जो मात्रा है उसका इंडिकेशन जो है किसके द्वारा किया जा रहा है, आपकी वैधता गुणांक द्वारा। क्लियर हो रहा है? यहाँ कहने का अर्थ है कि validity coefficient indicate the degree of linear relationship between test score and criterion data. यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग, यहाँ सीधे से कहा गया है कि validity coefficient indicates the degree of linear relationship, clear है, between test score and criterion data. Clear है यहाँ पर कि रेखीय जो सहसंबंध है ये इसको इंडिकेट कर रहा है किसके आधार पे, आपकी वैधता गुणांक, जो परीक्षण की वैधता गुणांक है और जो उससे प्राप्तांक प्राप्त हुए हैं, साथ ही किसी स्पेसिफिक जो किसी क्राइटेरिया के आधार पे आपने डाटा कलेक्शन कर रखा है। ठीक है, तो यहाँ परीक्षण की जो कार्य क्षमता होती है किसी भी टेस्ट की, आपकी एफिशिएंसी जरूर होगी, जो भी आप टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं उसकी एफिशिएंसी जरूर होगी। तो यहाँ परीक्षण की जो कार्य क्षमता है उसके लिए जो वैधता गुणांक कसौटियाँ हैं उन पर विभिन्न प्रकार के जो आपके परफॉर्मेंस होते हैं उसके डिस्क्रिमिनेशन के लिए विभेदीकरण के में एक सरल आलेखीय जो चित्रण प्रदान किया जाता है वो इसी के द्वारा होता है। यहाँ ध्यान रखिएगा आप लोग कि परीक्षण की जो कार्य क्षमता है उसके लिए जो वैधता गुणांक की कसौटियाँ होती हैं, जो क्राइटेरिया होता है, उस पर जो विभिन्न प्रकार के व्यक्ति होते हैं उनका जो निष्पादन है, जो परफॉर्मेंस है, उसके लिए जो डिफरेंस जो डिफरेंसेस हैं उसमें एक सरल आलेखीय जो चित्र बनता है, इसके ये जो है वो जो वैधता गुणांक है उसके लिए आवश्यक होता है। कहने का अर्थ है कि वैधता गुणांक किसी भी सैंपल के लिए जो आपके टेस्ट स्कोर होते हैं और साथ ही जो आपकी क्राइटेरिया है जिसके आधार पे आपने स्कोरिंग की है उसके बीच में जो आप कोरिलेशन की काउंटिंग करते हैं या कोरिलेशन का जो कैलकुलेशन किया जाता है उसी के द्वारा ज्ञात किया जाता है। कहने वैधता गुणांक किसी भी आपके टेस्ट के लिए जो सैंपल आपने लिया है, जो जिस सैंपल पर आपने टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया है उस टेस्ट के लिए आपकी जो स्कोरिंग की है से किसी सैंपल पे जो टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया, टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के बाद आपने जो स्कोरिंग की है, उस स्कोरिंग से और जो आपने स्पेसिफिक क्राइटेरिया से जो आपको स्कोर मिले हैं, उनके बीच में जब हमको कोरिलेशन मेजर करना होता है तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यही यूज़ किया जाता है आपका Validity coefficient, कहने का अर्थ है वैधता गुणांक। क्लियर है? यहाँ सहसंबंध ज्ञात करने की कई विधियाँ हैं, जिसमें कि कुछ ऐसी विधियाँ हैं जिसको फाइनली यूज ही किया जाता है और ये काफ़ी कहें तो यूज़फुल हैं और जो आपकी रियलिटी वैलिडिटी है उसको भी प्रभावित नहीं होने देती हैं। तो ऐसी कुछ हैं जिसको मैं आगे अभी आपको बता भी बताऊंगी भी। बस यहाँ पे आपको क्लियर अभी कर लेना है कि वैधता गुणांक होता क्या है। वैधता गुणांक जो है उसमें व्यक्ति के संबंध में, जो सब्जेक्ट है उसके संबंध में वैधता गुणांक जो है वो व्यक्ति के संबंध में उसके जो सदिश जो आपके परीक्षण प्राप्तांक होते हैं, टेस्ट जो स्कोर होते हैं, उसके आधार पर पूर्व कथन किया जाता है। और इसके लिए मैक्सिमम आपके रिग्रेशन इक्वेशन जो होते हैं, प्रतिगमन जो सूत्र होते हैं, वो लगा करके यूज़ किए जाते हैं। और इसको आप लोगों ने स्टार्ट में पढ़ा होगा, आपके प्रतिगमन जो सूत्र कहाँ पर कैसे यूज़ किया जाता है। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको बता दूँ कि यहाँ पर रिग्रेशन एनालिसिस फाइनली की ही जाती है। जब भी पद चयन के लिए जो आपकी प्रशिक्षार्थी होते हैं या जिनको हम ट्रेंड कर रहे हैं, उनके जो सैंपल होते हैं, जब भी हम कोई भी बात करें एकांश के चयन की, पद चयन की, तो यहाँ जब भी हम आइटम्स का सिलेक्शन करते हैं तो जो हमारे प्रशिक्षार्थी होते हैं जिन पर हम एडमिनिस्ट्रेट कर रहे होते हैं, उनके सैंपल के आधार पर ही किसी वैधता गुणांक की हम कैलकुलेशन करते हैं या गणना करते हैं, जो अधिकतर उस प्रतिदर्श से जो जिस पर हमने पर जो हमारे सब्जेक्ट हैं उस सब्जेक्ट के के जो प्रतिदर्श हैं, जो सैंपल हैं, उनसे अवसरों के जो तत्व के प्रभाव की जो प्रवृत्ति होती है वो मिलती है। कहने का अर्थ है कि वैधता गुणांक की गणना तो की जाती है, किसी भी हम सैंपल के आधार पर ही वैधता गुणांक की गणना करेंगे, साथ ही उस प्रतिदर्श से औसत तत्वों की जो प्रभाव की प्रवृत्ति होती है उसका भी पता हमें इसी के द्वारा लगता है। इसीलिए ऐसी स्थिति में ये आवश्यक हो जाता है कि जो परीक्षण की वैधता है उसकी जांच की जाए, क्योंकि जब भी हम एडमिनिस्ट्रेट करेंगे सैंपल पर तो उसकी प्रवृत्ति तो हमको पता चल रही है, लेकिन उसकी वैलिडिटी हमको क्लियर करना है। तो इसीलिए ऐसी जो स्थिति होती है उसमें ये ज़रूर मेजर करना हो जाता है, कहने का अर्थ है कि आवश्यक हो जाता है, मस्ट हो जाता है कि परीक्षण की वैधता की जांच की जाए तथा किसी नए प्रतिदर्श को लेकर उसके आधार पर हम वैधता गुणांक की गणना करें। यहाँ कहें तो एक तरह से हम कंपेरिजन कर लेते हैं और उसके आधार पे हम इसे चेक कर लेते हैं। तो वैधता जो आपका गुणांक है, जब हम उसे ज्ञात कर लेते हैं तो जो हमारे परीक्षण की वैधता का वेरिफिकेशन है, जो हमने टेस्ट की जो हमारी वैलिडिटी है, उसका जब हमको वैलिडेशन निकालना होता है, कहने का अर्थ है कि जो वेरिफिकेशन कर रहे हैं इसके लिए क्रॉस वैधीकरण, कहने का अर्थ है cross validation, उसी को इस नाम से जाना जाता है। एक बार फिर से ध्यान दीजिएगा आप लोग, जो परीक्षण की वैधता हम मेजर कर रहे हैं, परीक्षण की वैधता यानी हम जो भी टेस्ट इस आपका करेंगे या एडमिनिस्ट्रेट करेंगे तो उसकी वैलिडिटी की हम काउंटिंग करेंगे। तो वैलिडिटी निकाल लिए मान लीजिए, फिर इसके बाद हम जो परीक्षण है और उसकी हमने वैलिडिटी ज्ञात कर ली। वैलिडिटी ज्ञात करने के बाद हम उसका वेरिफिकेशन करेंगे। वेरीफाई तो करना पड़ेगा क्योंकि ये मेरा टेस्ट वैलिड है कि नहीं है, सिर्फ मैंने ये देखा। वेरीफाई करने के बाद ये क्लियर हो जाएगा कि हाँ वैलिड है और उसमें यही वाली वैधता है। तो जो टेस्ट आपने एडमिनिस्ट्रेट किए हैं उसका वैलिडिटी के बाद उसका वेरिफिकेशन जब हम करते हैं तो हम जो वेरिफिकेशन की विधि है इसे ही cross validation कहा जाता है। जो वेरिफिकेशन की मेथड है, जो वेरिफिकेशन की विधि है, इस विधि को ही कहा गया है cross validation. क्रॉस जो वैलिडेशन है या क्रॉस वैधकरण है, उसमें जो प्राप्त वैधता गुणांक होता है अधिकतर कम प्राप्त होता है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों हो गया? तो यहाँ जब भी हम वेरीफाई करेंगे, यहाँ ध्यान दीजिएगा, जब भी हम वेरीफाई करेंगे तो आपका क्रॉस जो वैलिडेशन है उसमें जो आपकी वैधता होती है वो कम इसलिए होती है क्योंकि नए जो सैंपल हैं उसमें अधिकतर कमी, कुछ न कुछ कमी आ जाती है। कहने का अर्थ है कि उसमें त्रुटियां होने की संभावनाएं होती हैं। ठीक है, क्योंकि हम किसी के साथ उसकी तुलना करके निकाल रहे हैं, वेरीफाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर इसीलिए जो आपका cross validation होता है इसका जो वैधता गुणांक है, जो validity coefficient है, वो कम हो जाता है। ठीक है, कम हो गया। ऐसा क्यों हो रहा है? तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि सैंपल जो हमने सेलेक्ट कर रखा है, जो नए हमारे सैंपल हैं, मैं नए सैंपल की बात यहाँ पे कर रही हूँ क्योंकि पुराने पर तो मैंने एडमिनिस्ट्रेट करके उसकी वैलिडिटी ज्ञात कर ली है। जो नए सैंपल हैं उसमें अधिकतर आपके कुछ न कुछ एरर्स आ जाते हैं, कुछ न कुछ त्रुटियां हो जाती हैं, जिसके कारण आपकी जो वैलिडिटी है या जो आपका वैधता गुणांक है वो कम प्राप्त होता है, क्योंकि नए सैंपल्स में त्रुटियां होने की संभावनाएं अधिकतम होती हैं। तो अधिकतम जहाँ पे त्रुटियां होंगी, जाहिर सी बात है कि वहाँ पर आपकी जो वैलिडिटी गुणांक है, जो validity coefficient है, वो कम आने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। क्लियर है? अब आप कहेंगे कि वैधता गुणांक ज्ञात कैसे करते हैं? तो ये जब भी हम वैधता गुणांक ज्ञात करने की बात करें तो इन सारे मेथड्स को आप लोग बखूबी जानते हैं क्योंकि स्टड्स में ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ाया भी जा चुका है। अगर हम मेथड मेथड ऑफ जो डिटरमिनिंग validity coefficient की अगर बात करें तो यहाँ इसके मेथड में कई मेथड्स हैं। स्पेसिफिक अगर मैं बात करूँ तो कोरिलेशन मेथड।
कोरिलेशन मेथड में आपकी जो सिंपल कोरिलेशन है, जैसे जहाँ पे रो निकालना है तो प्रोडक्ट मोमेंट मेथड है आपका, तो वहाँ पर भी निकाला जा सकता है। कहने का अर्थ है कि रो आपका जो निकालते रहे होंगे आप लोग, rho is equal to one minus six sigma D square N square minus one, तो यहाँ उसको भी आप लागू कर सकते हैं वैधता गुणांक ज्ञात करने के लिए, या प्रोडक्ट मोमेंट मेथड यूज़ कर सकते हैं, बाई सीरियल कोरिलेशन मेथड आप यूज़ कर सकते हैं, या point biserial correlation method use कर सकते हैं, या अगर बात करें तो टेट्राकोटिक कोरिलेशन यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल को जो कोरिलेशन मेथड है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, एक्सेप्टेंसी टेबल है जिसको भी वो आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ अगर हम बात करें कि वैधता गुणांक कैसे ज्ञात करना है, तो इसमें से मैक्सिमम ऐसे मेथड्स हैं जो कि आपके स्टड्स से रिलेटेड हैं और इसमें आपके यूजी लेवल पे ही पढ़ा दिए जाते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की तो बात ही छोड़िए, यूजी लेवल पे ही आप लोगों को पता बता दिया जाता है। तो इसमें आप चाहे कोरिलेशन में कोई भी मेथड यूज़ करें, जैसे कि सिंपल कोरिलेशन है जिसमें प्रोडक्ट मोमेंट है, आपका रो है, बाई सीरियल है, पॉइंट बाई सीरियल है, या टेट्राकोटिक की बात करें या मल्टीपल कोरिलेशन मेथड की बात करें, इन सब के द्वारा आप निकाल सकते हैं वैधता गुणांक। क्लियर है? दूसरी तरफ हमने बात की है एक्सेप्टेंसी टेबल की, तो परीक्षण की जब पूर्व वैधता ज्ञात करनी होती है, पूर्व कथित वैधता की अगर मैं बात करूं, जब भी परीक्षण की पूर्व कथित अगर हमको वैधता ज्ञात करनी होती है, तो परीक्षण की पूर्व जो कथित वैधता है उसको ज्ञात करने के लिए सबसे कहें तो महत्वपूर्ण और सबसे आसान, सबसे इजी गोइंग है ये। इसमें अनुमानन जो अनुमानित तालिका होती है ये बनाई जाती है जिसके द्वारा भविष्यवाणी की जा सकती है। अब यहाँ पे पूर्व कथित वैधता की बात हम लोग कर रहे हैं, चूँकि एक्सेप्टेंसी टेबल की बात हो रही है, तो हमने अनुमान कर लिया, हमने अनुमान कर लिया। तो परीक्षण की पूर्व कथित अगर वैधता हमको ज्ञात करनी है तो वहाँ पर सबसे इजी होता है कि अनुमान तालिका। इससे भविष्यवाणी भी की जा सकती है कि कोई व्यक्ति, मान लीजिए किसी व्यक्ति की हम बात कर रहे हैं और वहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंटेलिजेंसी टेस्ट की, बुद्धि लब्धि अगर हमको ज्ञात करना है, तो I Q level का जब हम बा, बात करेंगे किसी व्यक्ति की किसी सब्जेक्ट के बारे में, तो I Q level का जो मेजरमेंट जब हम करेंगे तो बालक किस प्रकार का कार्य करने में सफल होगा या किस अभिक्षमता वाला बालक कोई कार्य करने में काफ़ी कुशल होगा या कुशलता से कर सकता है, इसका जब हमको अनुमान लगाना होगा, इसका जब हमको अनुमान लगाना होगा तो ये हम आपकी जो एक्सेप्टेंसी टेबल है या अनुमानित जो तालिका है उसी के आधार पे हम कर पाते हैं। ये जो आपकी अनुमानित तालिका होती है वो मैथमेटिकल जो पॉसिबिलिटी होती है, जो मैथमेटिकल पॉसिबिलिटीज़ होती हैं उसके आधार पे, साथ ही एक्सपीरियंस के आधार पर होती हैं। कुछ तो इसमें मेजरमेंट किया जाता है आपका मैथमेटिकली और कुछ एक्सपीरियंस के आधार पर होती हैं, इसीलिए ये विश्वसनीय समझी जाती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैथमेटिकल पॉसिबिलिटीज़ की मेजर किए जा रहे हैं।
सिर्फ अनुमान नहीं होता, नाम तो है उसका, लेकिन सिर्फ यहाँ पर अनुमान नहीं किया जाता है। यहाँ पर अनुमान के साथ साथ इसका जो मैथमेटिकल पॉसिबिलिटीज़ होती हैं उसको भी मेजर किया जाता है। ठीक है, आगे अगर हम लोग बात करें तो हम लोग चलते हैं यहाँ factor analysis. सबसे इंटरेस्टिंग है ये आप लोगों का वैलिडिटी मेजर करने के लिए स्पेसिफिक factor analysis. तो यहाँ factor analysis जो मेथड है, अगर हम इसकी बात करें तो परीक्षण की वैधता वास्तव में ज्ञात करने के लिए जो आपके factor analysis में मेथड है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। इससे पहले भी मैंने कहा कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये प्रभावशाली विधि है। क्यों? क्योंकि ये सांख्यिकी विधि है। समझ रहे हैं? आपकी कारक विश्लेषण या factor analysis विधि के द्वारा जो विभिन्न प्रकार के परीक्षण हैं उसके उपभाग हैं, क्योंकि कोई भी टेस्ट होगा तो सपोज टेस्ट का सब टेस्ट हो गया, तो उसके अगर उपभाग में है और उनके जो व्यक्तिगत आपके आइटम्स हैं उनके बीच में जो, जो डिफरेंसेस हैं उनका भी अगर स्टडी हमको करना हो तो factor analysis से पॉसिबल है। कहने का अर्थ है कि आ, टेस्ट में आपकी क्या विभिन्न उप परीक्षण या पदों में कुछ समान तत्व हैं, हाँ या नहीं, यानी आपकी जो आइटम्स हैं उसमें भी अगर समान तत्व हैं, हैं कि नहीं है, इसका मेजरमेंट करना हो factor analysis. यदि हैं तो उन तत्वों का स्वरूप क्या है उसका मेजरमेंट करना हो factor analysis. अगर हैं तो उनमें आपसी संबंध कैसा है ये टेस्ट करना हो factor analysis. क्लियर हो रहा है यहाँ पे? कहने का अर्थ है कि जो भी आपने आइटम सेलेक्ट किए हैं उनके बीच में विभिन्नता है, समानता है, परीक्षण के जो तत्व हैं आपस में समान हैं नहीं है, उनका स्वरूप कैसा है, उनका जो एक तत्व है दूसरे तत्व से सिमिलर है नहीं सिमिलर है, उनके बीच का आपसी संबंध कैसा है, ये सब कुछ अगर हमको मेजर करना होगा तो यहाँ मेजरमेंट सिर्फ और सिर्फ किसके द्वारा किया जाएगा, factor analysis method. Clear है? यहाँ पर अगर हम समाधान कारक विश्लेषण की बात करें तो आप लोगों ने सबसे पहले 16 पीएफ की बात कर लेते हैं। 16 पीएफ जिसका इससे पहले भी बात किया जा चुका है और ये पर्सनालिटी मेजरमेंट किया गया है 16 पीएफ, आरबी कैटल की भी मेथड है ये। तो इसमें आपके जो 16 फैक्टर्स की बात की गई है, जो 16 फैक्टर हैं उस पर किसी आपके जो सब्जेक्ट हैं उसको क्या स्कोर मिले, यदि इन 16 फैक्टर्स पर जो स्कोरिंग मिली है या जो प्राप्तांक प्राप्त हुए हैं उनके बीच में अगर हमको आपसी सहसंबंध ज्ञात करना हो तो प्रत्येक कारक का अन्य कारक के साथ सहसंबंध गुणांक कर, ज्ञात करना होगा, जैसा पहले पाया गया था। तो प्रत्येक जो आपके फैक्टर हैं, जो प्रत्येक कारक हैं, कुछ कारकों के साथ तो सहसंबंधित तो अधिक होंगे, कुछ कारकों के साथ उनका सहसंबंध कम होगा। इस आधार पे ये एनालिसिस की जाती है कि जो दो आपके फैक्टर थे उनके बीच में जो कोरिलेशन है वो अधिक होगा या संभवतः एक सी ही योग्यता या समान पहलू का मापन करेंगे। तो यहाँ पर कहने का अर्थ है कि इन दोनों के बीच में कुछ जिस प्रकार का कोरिलेशन मेथड है, इन सारे कोरिलेशन को अगर हमको मेजर करना हो तो हम यहाँ पर सिर्फ factor analysis method ही यूज कर सकते हैं। अगर इसकी विपरीत अवस्था में चलें तो क्या होगा? विपरीत अवस्था की अगर हम बात करें तो ऐसे फैक्टर्स जिसके बीच में सहसंबंध कम है, ऐसे फैक्टर जिनके बीच में जो कोरिलेशन है वो काफ़ी कम है, तो यहाँ संभव है कि जो अलग योग्यता वाले या अलग पहलू का जो मेजरमेंट कर रहे हैं ये उनके बीच में होगा। यानी कहने का अर्थ है कि जिन कारकों के मध्य सहसंबंध कम होगा वो संभवतया भिन्न योग्यता या पहलुओं का मेजरमेंट करेंगे। इसलिए जो आपकी factor analysis है, इस विधि के द्वारा जो भिन्न भिन्न कारक हैं, डिफरेंस जो फैक्टर हैं, उन फैक्टर का साथ ही ये सब टेस्ट के बीच, ये टेस्ट की ही बात नहीं कर रहा है, सब टेस्ट के बीच और सारे जो इसमें फैक्टर हैं उनके बीच समानता या भिन्नता को अगर हमको जानना है, उनके बीच में समानता है कि नहीं है, यानी पहले तो हमको ये देखना है कि जो हमने हमारा टेस्ट है उसमें जितने फैक्टर हैं उस फैक्टर के बीच में क्या रिलेशनशिप है, उसके आइटम्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है, साथ ही जो टेस्ट है उसके अगर सब टेस्ट हैं तो सब टेस्ट के बीच में क्या आपकी सिमिलरिटी है, क्या आपकी डिस्क्रिमिनेटिंग है, क्या उसमें डिफरेंस है, इसको अगर हमको मेजर करना हो तो हम सिर्फ और सिर्फ factor analysis method ही यूज़ कर सकते हैं। ये जो आपका विश्लेषण है, जो आपकी एनालिसिस है, कारक विश्लेषण की बात कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर ये जो है इसका उपयोग सबसे पहले आपके चार्ल्स स्पीयरमैन 1904 ने किया था। स्पेसिफिक किसके लिए किया था? स्पीयरमैन का नाम आपने सुना ही होगा। बुद्धि परीक्षण पे स्पेसिफिक स्पीयरमैन का द्विकारक सिद्धांत। तो यहाँ मैं उन्हीं की बात कर रही हूँ जो सर चार्ल्स स्पीयरमैन ने 1904 में 1904 में जो आपके जो बुद्धि का सिद्धांत दिया था उन्होंने, यहाँ पर द्विकारक सिद्धांत की मैं बात कर रही हूँ, तो जो टू फैक्टर थ्योरी थी उसके संदर्भ में इन्होंने इन्होंने आपके factor analysis method की यूज़ किया।
बाद में आइजेंग, गिलफोर्ड, कैटल जो और भी आपके साइकोलॉजिस्ट जो मनोमिति जो साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने भी आपके factor analysis का यूज़ किया और इस आधार पे इन्होंने भी सपोर्ट किया कि ये जो factor analysis है ये टेस्ट और सब टेस्ट के बीच में, साथ ही जो आपके आइटम्स हैं उनके बीच की जो डिस्क्रिमिनेटिंग पावर है उसको मेजर कर सकता है, साथ ही इसकी सिमिलरिटी को भी मेजर कर सकता है। तो इसके बीच में जो आपकी समानता है या भिन्नता है उसको जानने के लिए factor analysis method काफ़ी अच्छा माना गया। ये जो आपका factor analysis method है इसके कई टाइप्स हैं। factor analysis जो आपका मेथड है इसके कई टाइप्स हैं, तो यहाँ मैं आपको इसके टाइप्स की भी बात कर लूँ। यहाँ इसका पहला टाइप्स है आपका आर टेक्निक। आर टेक्निक जो आर टेक्निक है इसमें आपके जो विभिन्न जो परीक्षण होते हैं उसको एक ही समूह पर एडमिनिस्ट्रेट किया जाएगा, एक ही ग्रुप पर एडमिनिस्ट्रेट किया जाएगा और उनके जो स्कोर होंगे उसके बीच में आपस में सहसंबंध के आधार पर कारक विश्लेषण ज्ञात किया जाएगा। ये सबसे अधिक प्रचलित प्रविधि है जो आर टेक्निक कही गई है। यानी आपका कोई भी कई टेस्ट होंगे जो एक ही आपके ग्रुप होंगे उस पर एडमिनिस्ट्रेट किए जाएँगे और उनसे जो स्कोरिंग की जाएगी उसका आपस में कोरिलेशन ज्ञात किया जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है आपकी पी टेक्निक। आर टेक्निक के बाद बात करें हम लोग पी टेक्निक की। जो पी टेक्निक है इसमें एक ही व्यक्ति पर एक ही समय में अनेक परीक्षण प्रशासित किए जाएँगे। यहाँ पर थोड़ा सा आपको ट्रिपल लग रहा होगा, एक ही व्यक्ति है और उस पर एक ही समय में, समय भी एक होगा, यानी इसको हम कहें तो ये ग्रुप टेस्ट नहीं होगा, यहाँ पर पर्सनली टेस्ट किया जाएगा। एक ही व्यक्ति पर एक ही समय में जो कई टेस्ट होते हैं उसको एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है और प्रत्येक जो आपके टेस्ट होते हैं उनसे जो स्कोरिंग मिलती है उसके बीच में कोरिलेशन निकाला जाता है, जिसे पी टेक्निक कहा गया है। अब नेक्स्ट है आपका क्यू टेक्निक्स। क्यू टेक्निक्स में अनेक परीक्षण एक ही समूह पर प्रशासित किए जाते हैं। कई परीक्षण आपके ग्रुप एक ही होगा उस पर एडमिनिस्ट्रेट किए जाएँगे, लेकिन कारक विश्लेषण के लिए व्यक्तियों में आपसी सहसंबंध का उपयोग किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद आती है आप लोगों की ओ टेक्निक। ओ टेक्निक में एक ही व्यक्ति पर समस्त परीक्षण दो बार एडमिनिस्ट्रेट किए जाएँगे। एक ही व्यक्ति पर जो भी आपके टेस्ट होंगे उसको दो बार एडमिनिस्ट्रेट किया जाएगा और दोनों जो अवसर पे, जिन दो अवसरों पे आपका टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया जा रहा है, उन समस्त परीक्षणों के जो प्राप्तांक होते हैं, जो स्कोरिंग होती है, उसके बीच में सहसंबंध का कारक विश्लेषण होता है और उसी का वहाँ पर मेजरमेंट किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद आती है आप लोगों की टी टेक्निक। टी टेक्निक जो है उसमें एक ही व्यक्ति पर समस्त परीक्षण कई बार प्रशासित किए जाएँगे।
एक ही व्यक्ति पर जो भी आपके टेस्ट होंगे उसको कई बार एडमिनिस्ट्रेट किया जाएगा और विभिन्न समय के प्राप्तांकों का कारक विश्लेषण किया जाएगा। यानी कहने का अर्थ है कि टेस्ट आपका एक व्यक्ति आपका एक ही होगा और जो कई टेस्ट आपके एडमिनिस्ट्रेट किए जा रहे हैं वो विभिन्न अवसरों पर किए जाएँगे, यानी अलग अलग टाइमिंग टाइमिंग पे की जाएगी। जो स्कोर होंगे उनके बीच में कारक विश्लेषण ज्ञात किया जाएगा। लास्ट मेथड है इसका आपका यस टेक्निक। यस टेक्निक जो है एक ही परीक्षण दो व्यक्तियों पर कई अवसरों पर प्रशासित किए जाते हैं। एक ही परीक्षण दो व्यक्तियों पर कई समयांतराल पे, यानी कई अवसरों पर कई बार उसको एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है। फिर जो विभिन्न अवसरों पर जो दो व्यक्ति, दोनों व्यक्ति होते हैं उनके स्कोरिंग का सहसंबंध विश्लेषण निकाला जाता है। तो यही आपकी मेथड्स हैं। हम बात कर रहे थे हम लोग कारक विश्लेषण की। तो कारक विश्लेषण की जो मेथड है मुख्य रूप से इसके छह भाग बताए गए हैं। R technique, P technique, O technique, Q technique, T technique और यस टेक्निक। ये हैं आपकी कारक विश्लेषण की विधियाँ। क्लियर है?